गाइस, क्या आपको पता है कि जो इलेक्ट्रिक से चलने वाली ट्रेनें हैं वो एक ही फेज से कनेक्टेड होके, एक ही टर्मिनल से कनेक्टेड होके कैसे चल लेती हैं? हालांकि हमने अपने घरों में देखा है कि जितने भी अप्लायंसेस होते हैं उनको चलने के लिए टू टर्मिनल्स की ज़रूरी होती है। तो गाइज, इसका आंसर ये है कि जो वायर हैंग होता है ट्रेन के ऊपर, उसमें पच्चीस हज़ार वोल्ट की करंट रन कर रही होती है, जो कि उसके इंजन में आती है और इंजन से होते हुए उसके पटरी में डिस्चार्ज हो जाती है, यानी ट्रेन के पहिए से होते हुए पटरी में डिस्चार्ज हो जाती है। यानी हम कह सकते हैं कि जो दूसरा टर्मिनल होता है उसके लिए उसका पटरी ही काम करता है।
गाइज, अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जाना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर हम आपको जरूर बताएंगे। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।